हेलो फ्रेंड्स, आज हम Modern History की एक important topic ring fence policy को डिटेल में डिस्कस करेंगे। साल 1773 में Warren Hastings British East India Company में Governor General of Bengal बने। उस समय इंडिया में तीन मेजर पावर्स थी, मैसूर, मराठास और हैदराबाद के निज़ाम। इसके अलावा इंडिया की नॉर्थ वेस्ट साइड से अफगान इन्वेडर्स का भी खतरा हमेशा बना रहता था। ऐसे में कंपनी ने अपनी सीमाओं की सुरक्षा बढ़ाने के लिए एक पॉलिसी बनाई। इस पॉलिसी का नाम था पॉलिसी ऑफ Ring Fence. इस पॉलिसी के हिसाब से British ईस्ट इंडिया कंपनी का बॉर्डर किसी भी हाल में दूसरी मेजर मिलिट्री पावर के साथ टच नहीं होना चाहिए। Ring Fence Policy कहती है कि आपको जिस स्टेट से खतरा है उसके और आपके बीच में एक बफर जोन होना चाहिए, यानी आपके और दूसरी बड़ी मिलिट्री पावर के बीच में एक बफर स्टेट होना चाहिए। आपको कभी भी इस बफर स्टेट को एनेक्स करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप ऐसा करते हैं आपकी बाउंड्री उस मेजर मिलिट्री पावर के साथ टच हो जाएगी। बट ये सिचुएशन तो तब भी हो सकती है जब आपका अपोनेंट उस बफर स्टेट को कैप्चर कर ले। तो ऐसी सिचुएशन ना हो, इसीलिए Ring Fence Policy कहती है कि आप इस बफर स्टेट को पहले से ही मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करके रखिए, यानी आप अपने पड़ोसी के बॉर्डर्स को सेफगार्ड करिए ताकि आपकी खुद की टेरिटरी सेफगार्ड रह सके। और इसमें कोई नुकसान भी नहीं है, क्योंकि इन ब्रिटिश फोर्सेस के रहने, खाने और दूसरे खर्चे उस बफर स्टेट्स को ही उठाने होते थे। और British ईस्ट इंडिया कंपनी को इसमें दो फायदे हैं। पहला तो ये कि उसकी खुद की टेरिटरी सेफगार्ड होती है, और दूसरा ये कि वो ज़्यादा बड़ी आर्मी तैयार कर सकता है, और वो भी दूसरे स्टेट्स के खर्चे पर। और अगर आप अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने चारों तरफ इस तरह के बफर स्टेट्स बना पाएँ तो इसे कहा जाएगा Ring Fence. आगे चल के लॉर्ड वेलेस्ली ने जो सब्सिडियरी अलायंस पॉलिसी बनाई वो इस Ring Fence Policy का ही एक व्यापक रूप था। अब देखते हैं British ईस्ट इंडिया कंपनी की Ring Fence Policy का एक example. British East India Company का कंट्रोल बंगाल में तो हो ही चुका था, बट नॉर्थ वेस्ट से अफगान इन्वेडर्स का खतरा हमेशा बना रहता था। इसीलिए British ईस्ट इंडिया कंपनी ने अवध को एक बफर स्टेट बना के रखा हुआ था। ये अवध को मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करते थे, जिसका खर्चा अवध खुद उठाता था। Warren Hastings की Ring Fence Policy हमें एंग्लो मैसूर वॉर के दौरान भी दिखाई देती है। एंग्लो मैसूर वॉर के दौरान आप देख सकते हैं कि कैसे British ईस्ट इंडिया कंपनी ने कार्नेटिक को एक बफर स्टेट की तरह यूज़ किया। आई बटन में मैं आपको एंग्लो मैसूर वॉर सीरीज़ का लिंक दे रहा हूँ, आप उसे देख सकते हैं। इसके अलावा Anglo Maratha Wars में भी आपको Warren Hastings की Ring Fence Policy देखने को मिलेगी। अगर आप फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर देखोगे तो आप देखना कि साल 1775 में British ईस्ट इंडिया कंपनी की बॉम्बे काउंसिल ने मराठास के against first Anglo Maratha war शुरू कर दिया था। बट जैसे ही Warren Hastings को इस बात का पता चला तो उन्होंने इस वॉर को रोका और मराठाओं से संधि कर ली, क्योंकि अभी तक Warren Hastings ने मराठाओं के अगेंस्ट अपना Ring Fence तैयार नहीं किया था और इसीलिए वो मराठाओं से उलझना नहीं चाहते थे। और आप ये भी देखना कि फर्स्ट एंग्लो मराठा वार के रोकने के अराउंड 21 साल के बाद सेकेंड एंग्लो मराठा वार हुआ। और इन 21 सालों में British ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या काम किया, उन्होंने मैसूर से हैदर अली और टीपू सुल्तान को ख़त्म करके मैसूर को एक बफर स्टेट बनाया। और जैसे ही मैसूर एक बफर स्टेट में तब्दील हुआ, British East India Company ने सेकेंड Anglo Maratha Wars की भी शुरुआत कर दी। आई होप कि Ring Fence Policy अब आपको क्लियर होगी। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल में समझने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.